हेलो बुआ जी, हम लोग चलते हैं इसके INDEFINITE INTEGRATION के। अब हम लोग अब अभी जो सीखेंगे वह सीखेंगे क्या, पार्शियल फ्रैक्शन। पार्शियल फ्रैक्शन से हम लोग इंटीग्रांड को इंटीग्रेशन कैसे करेंगे। अगर कोई भी रेशनल फॉर्म में कोई भी इंटीग्रांड है p by Q के फॉर्म में, जब भी उस इंटीग्रांड को अगर डिनोमिनेटर में दो फैक्टर फैक्टराइज करते हैं, अगर लीनियर फैक्टर है, रिपीटेड लीनियर फैक्टर है या क्वाड्रेटिक है, उसका जो भी टर्म है दो टर्मों में, तो उसको फैक्टराइज करके या नहीं फैक्टराइज है तो फैक्टराइज करके एक तरह से फॉर्म में चेंज करेंगे, इस तरह के फॉर्म में चेंज करेंगे कि वह इंटीग्रेशन हो जाए इजीली। जो सीखे हैं अभी तक, जो फार्मूला जो हमारे पास स्टैंडर्ड रिजल्ट आया उसके अकॉर्डिंग, तो पार्शियल फ्रैक्शन का हम लोग यूज कैसे इसीलिए करेंगे वहां पे, ठीक है। जैसे <clears throat> यहां पे देखिए, integration of the rational function using the partial fraction. सबसे पहले देखिए polynomial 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 of degree n, किसको पॉलिनोमियल फंक्शन किसको बोलेंगे डिग्री n का, कि an algebraic expression expression px, जैसे देखिए a naught x to the power n, a one x to the power, घटते हुए डिक्रीजिंग ऑर्डर में हम लोग पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री देखिए यहां पर x to the power n minus twice, उसी तरह बढ़ते हुए कहां तक हम लोग देख रहे हैं कि यहां पर टू है, तो उसी तरह कितना है हमारा a n x to the power कितना हो जाएगा n minus one zero constant term, where a zero a one a two, यहां पे क्या है कि ए एन आर क्या हमारा रियल कांस्टेंट, रियल कांस्टेंट है, ठीक है। <clears throat> एन जो है हमारा क्या है, एन जो भी दिया रहेगा वो हमारा क्या रहेगा यहाँ पे बिलोंग्स टू नेचुरल नंबर के फॉर्म में, और ये क्या है ए नॉट जो है, जो हाईएस्ट यहाँ पर है उसको डिग्री, ये जीरो नहीं होना चाहिए रियल नंबर, ये वाला जीरो नहीं होता है, इज कॉल्ड, इसी को बोलेंगे क्या, पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल ऑफ डिग्री कितना हो जाएगा, डिग्री एन, ठीक है। अब ये पॉलिनोमियल डिग्री है, इस पॉलिनोमियल डिग्री ऑफ एन में ये देखिए हमारा ये पी एक्स एक्स फंक्शन है, जो पॉलिनोमियल फंक्शन है, और डिग्री कितना, जितना हाईएस्ट डिग्री, एग्जांपल रहेगा यहाँ पर देखिए, अगर मान लीजिए कि पी एक्स का डिग्री लिखा हुआ कितना, three x square minus two x plus three, ये पॉलिनोमियल है, तो क्या लिखते हैं हम लोग, quadratic expression of the degree two. Polynomial का ही क्या है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन, ठीक है। एक्सप्रेशन ऑफ डिग्री कितना है, पॉलिनोमियल डिग्री ऑफ टू बोलिए, ठीक है, ट्राइनोमियल बोलिए, मल्टीनोमियल बोलिए, ठीक है। तो जब हमारा p by यहीं पर हमारा रेशनल, रेशनल, रेशनल फंक्शन रहेगा तो रेशनल फंक्शन किसको बोलेंगे? Rational function and algebraic expression, raic expression in the form of, in the form of किसके? P by Q। मतलब P by Q का मतलब क्या है? P x का है और ये भी x का मतलब है, ठीक है। ये जो है polynomial where, where P and Q are polynomial, polynomial is called, इसी को क्या बोलेंगे? Rational function. एग्जाम्पल के तौर पर देखिए रेशनल क्या है, पॉलिनोमियल। एग्जाम्पल पे देखिए, ये देखिए तो जैसे लिखा हुआ है टू एक्स प्लस थ्री, यहाँ पर लिखा हुआ है three x square minus x plus two, ये है कि नहीं? और यहाँ पे देखिए अलजेब्रिक, ये पॉलिनोमियल जो होगा यहाँ पे सारा का सारा जो डिग्री है, अगर यहाँ पे फ्रैक्शनल रेडिकल फॉर्म में नहीं होना चाहिए, one by two, one by three इस तरह के फॉर्मेट में नहीं है, उसको अगर होगा भी यहाँ पर तो नीचे वाला तो फैक्टराइज नहीं ना हो पाएगा, ऊपर में है तो कोई बात नहीं, उसको डिवाइड करेंगे हम लोग, देखेंगे। फिर उसका डिवाइड करने के बाद हमारा जनरली क्या है कि रेशनल फॉर्म में हमारा नहीं आएगा प्योर, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखिए तो ये है कि नहीं हमारा अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, ऊपर भी है नीचे भी है हमारा, इसको क्या बोलेंगे हम लोग? देखिए तो इसको <clears throat> रेशनल, रेशनल फंक्शन है कि नहीं। और रेशनल फंक्शन में भी हम लोग क्या करेंगे ना, दो तरह का क्या चीज, एक तो पढ़ेंगे प्योर या प्रॉपर, एक में क्या है प्रॉपर रेशनल फंक्शन, क्या है प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है। दूसरा में क्या लिखेंगे, दूसरा में क्या पढ़ेंगे, इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है। प्रॉपर रेशनल किसको बोलेंगे? सबसे पहले प्रॉपर तो जानते हैं कि जैसी प्रॉपर, ये प्रॉपर है कि इम्प्रॉपर है, तो यहां पर देखिए कि ध्यान रखना है कि जब डिग्री ऊपर में कितना है वन, जब डिनोमिनेटर में जो डिग्री होगा उससे कम हो, अगर बराबर भी होगा तभी इम्प्रॉपर, क्योंकि डिवाइड करेंगे उसमें। इसका क्या है हमारा, ये प्रॉपर हो गया, क्या हो गया ये नहीं, इसको क्यों यहाँ पे, क्योंकि इसी को रेशनल फंक्शन में हम तो कर लिए हैं, तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, प्रॉपर रेशनल फंक्शन। ओके, तो प्रॉपर रेशनल फंक्शन किसको बोलेंगे हम लोग? <clears throat> प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है। प्रॉपर रेशनल फंक्शन किसको बोलेंगे? If if the degree of degree of numerator numerator greater than और इक्वल टू, प्रॉपर है, इम्प्रॉपर हो जाएगा less than less than degree of denominator. अगर हमारा डिग्री ऑफ न्यूमरेटर छोटा है और डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर से छोटा रहेगा तो इसको हम बोलेंगे, तब क्या बोलेंगे इसको? Proper rational function. एग्जाम्पल देख लीजिए यहाँ पर, जैसे देखिए two x square minus three x plus two, यहाँ पर देखिए x cube plus x plus two, ये है कि नहीं? तो यहाँ पर देखिए, यहाँ न्यूमरेटर ऊपर में, यहाँ पे हम लोगों का क्या है, degree of degree of numerator कितना है हुआ टू, और डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर कितना है, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर कितना है, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर कितना है, तो देख रहे हैं कि थ्री कितना है, थ्री, तो ये इस ग्रेटर हो गया कि नहीं? तो न्यूमरेटर का डिग्री जब छोटा होगा तो वो क्या हो जाएगा हमारा, ये क्या हमारा प्रॉपर। बहुत सारा एग्जाम्पल हो सकता है, जैसे x प्लस टू, यहाँ पर लिखा हुआ है x square minus three x plus one, ये सब क्या है, ये हमारा क्या है, प्रॉपर प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है, प्रॉपर रेशनल फंक्शन, ठीक है। इम्प्रॉपर किसको बोलेंगे? इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन किसको बोलेंगे बताइए? इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन किसको बोलेंगे? If the degree of degree of numerator numerator greater than और equal to greater than और इक्वल टू डिग्री ऑफ किसके होना चाहिए, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर के, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर जब रहेगा तो ऐसे वो क्या बोलेंगे, एग्जाम्पल। जैसे देखिए यहां पर, अगर यहां पे यहां पे देखो थ्री एक्स स्क्वायर समथिंग कुछ भी हो सकता है, वन बाई यहां पे लिखा हुआ है कि एक्स प्लस थ्री, तो यहां पर देखिए ऊपर में कितना है, इसको क्या बोलेंगे, इम्प्रॉपर, improper rational function. Okay, क्यों? यहां पर देख रहे हैं कि because देख रहे हैं कि डिग्री ऑफ न्यूमरेटर कितना है, देखो तो टू, ये ग्रेटर देन हो गया या इक्वल टू भी होगा। यहां पर देख रहे हैं ना, ग्रेटर रहेगा न्यूमरेटर का या, और कितना हो जाएगा, इक्वल भी रहेगा। तो यहां डिग्री ऑफ कितना होगा, डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा, डिनोमिनेटर देख रहे हो वन, वन हो गया वन, तो आपका क्या मिल गया यहीं पर, तो इसको क्या बोलेंगे। इस तरह से बहुत सारा एग्जाम्पल और भी लिख सकते हो, लिख लो। जैसे मान लिया जाए कितना हो गया, two x square x cube plus three x plus one, यहाँ पे कितना हो जाएगा x two x minus three, इस तरह से दे दे सकते हैं। ये भी हमारा क्या हो जाएगा, हमारा इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन हो गया। और भी ले सकते हैं, लेकिन जब हमारा इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन रहेगा तो क्या करेंगे, उसको पहले प्रॉपर बनाएंगे हम लोग, ठीक है ना। जैसे सपोज कीजिए हम लोग कि अगर कोई फंक्शन है a, if the integrand, if the integrand integrand is improper rational function, then firstly हम उसको करेंगे क्या, हम लोग फर्स्टली we can convert कर लेंगे, कन्वर्ट, we can convert, ये कन्वर्ट कीजिए, कन्वर्ट इनटू किसमें करेंगे हम लोग, प्रॉपर, प्रॉपर रेशनल फंक्शन में, रेशनल फंक्शन में, ठीक है। और उसके बाद जो हमारा रेशनल फंक्शन है, जो इंटीग्रेट करेंगे, जो रेशनल फंक्शन आएगा, पीछे जितना पढ़े हैं आप लोग, जितना रिजल्ट्स हैं हमारे पास, उससे हम लोग इंटीग्रेट कर लेंगे। कर लिए एग्जाम्पल सच that, जैसे देखिए ना क्या सच that, जैसे मान लिया कि आपके पास क्या है, p x by q x के फॉर्म में, ये हमारा रेशनल फंक्शन है, क्या हमारा रेशनल, रेशनल फंक्शन है, ठीक है। रेशनल फंक्शन जब दिए हुआ है इस तरह से, इसको ट्रांसफॉर्म कीजिए। कैसे करेंगे हम लोग कि ये पी एक्स को हम लोग किससे डिवाइड करेंगे, जो डिनोमिनेटर में दिया रहेगा उससे। इसमें जितना से मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग, जैसे x से करेंगे तो ये हमारा जो हो जाएगा क्या, ये q of x constant भी हो सकता है <clears throat> कब? जब डिग्री सेम होगा तब, नहीं तो क्यू एक्स से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, क्यू एक्स से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये कितना हो जाएगा, क्यू एक्स इंटू ये जो डिवाइड कर रहे हैं इसको घटाइएगा, जो बचेगा वो भी रेशनल होगा। तब ये कैसे हो जाएगा, P x by Q x कितना हो जाएगा हमारा, ये देखिए क्यू एक्स, ये क्या हो जाएगा क्यू एक्स प्लस नीचे क्या है आर एक्स बाई क्या है हमारा क्यू एक्स, ठीक है। ये जो डिविडेंट है, डिविजर जो है हमारा, हमेशा क्या होगा प्रॉपर में कि डिग्री जो होगा हमारा किसका, रिमाइंडर का, हमेशा इससे छोटा होगा। वेयर जहां <clears throat> degree of R x remainder जो होगा ऑलवेज क्या होगा, छोटा होगा डिग्री ऑफ किससे, degree of Q x denominator से। तब ये ये कन्वर्ट ये जो हो जाएगा ना, अब जो ये हो जाएगा ये वाला टर्म, ये क्या हो जाएगा, प्रॉपर रेशनल फंक्शन हो जाएगा, ठीक है, प्रॉपर रेशनल फंक्शन हो जाएगा। तो ये समझ में आ गया। जैसे देखिए यहाँ पे हम लोग कहते हैं प्रॉपर में, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर देखिए, एग्जाम्पल अगर मान लिया कि <clears throat> थ्री एक्स स्क्वायर या थ्री एक्स क्यूब ही लीजिए, three x cube plus x square minus two ऐसे लिखे हुए हैं, बाई अगर लिखे हुए हैं कि एक्स प्लस टू, यहाँ पे तो इसको तो डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं कर सकते, ये प्रॉपर है कि इम्प्रॉपर है, this is improper, improper, improper rational होता है। इसको ट्रांसफॉर्म कर लें तो कैसे करेंगे, इसको डिवाइड कर लेते हैं। जैसे डिवाइड करते हुए आए हैं सिंपली उसी तरह डिवाइड कर लीजिए, किसे, एक्स प्लस टू से। तो ये जो <clears throat> पी एक्स है, नीचे क्या है क्यू एक्स है, तो यहां पर देख रहे हैं इम्प्रॉपर है कि ये जो डिग्री है, डिग्री ऑफ किसका, न्यूमरेटर का कितना है, थ्री है, और ये ग्रेटर हुआ कि नहीं, डिग्री ऑफ किससे, डिग्री ऑफ किससे, डिनोमिनेटर से, डिनोमिनेटर से, समझ लीजिए बात, डिनोमिनेटर कितना है, वन है, इसका देखिए एक्स पे पावर कितना है, डिग्री कितना, वन, तो यही हमारा क्या हो गया, प्रॉपर कि इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर। अब प्रॉपर में ट्रांसफॉर्म करना है हम लोगों को, जब इससे डिवाइड कर लेंगे तो यहाँ पे कितना है, देखो एक्स क्यूब, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स क्यूब जगह थ्री है तो थ्री, इसे मल्टीप्लाई कर लेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर लिख लीजिए। मल्टीप्लाई करने के बाद यहाँ पर लिखे थे कितना होगा, थ्री एक्स क्यूब, और यहाँ पर कितना हो जाएगा, प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर। आप ट्रांसफॉर्म कितना घटाना है, सब्ट्रैक्ट कीजिए, तो ये तो कट गया, प्लस माइनस नीचे वाला minus, x square minus six square कितना हो गया, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, इसको लिखिए माइनस टू। ओके, अब कितना से ट्रांसफॉर्म करें, आप कितना से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ कितना है, एक्स पावर वन है, तो कितना से कर दें, एक्स स्क्वायर है तो एक्स से मल्टीप्लाई कीजिए, यहाँ माइनस फाइव है तो माइनस फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए, माइनस फाइव एक्स से, ओके, माइनस फाइव एक्स से माइनस फाइव एक्स से मल्टीप्लाई किए तो माइनस फाइव एक्स, तो यही माइनस फाइव एक्स यहाँ लिख दीजिए, माइनस फाइव एक्स से इससे इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा माइनस फाइव एक्स स्क्वायर, फिर माइनस प्लस यहाँ पर माई प्लस टेन एक्स। अब इसको क्या करना है, घटाइए, तो ये प्लस हो जाएगा, माइनस वाला प्लस सब्ट्रैक्ट करना है, तो ये तो प्लस माइनस चला गया, ये कितना माइनस टू या माइनस टेन एक्स, सजा के लिखिए माइनस टेन एक्स और माइनस टू, ओके। लेकिन जब भी, भी देख रहे हैं यहां पर कि ये रिमाइंडर जो है आपका, इसका डिग्री वन, इसका डिग्री वन, तो इसका मतलब क्या है कि अभी भी होगा, जब भी इक्वल होगा अभी भी इम्प्रॉपर में रहेगा, तो इसको कितना से आप माइनस टेन से, कितना से माइनस टेन से मल्टीप्लाई कीजिए, तो माइनस टेन से यहाँ माइनस टेन हो गया, तो माइनस टेन से मल्टीप्लाई कीजिए तो माइनस टेन एक्स, अब कितना हो जाएगा माइनस ट्वेंटी। अब क्या है इसको देखिए, माइनस माइनस प्लस प्लस कट गया, कितना हो गया प्लस एटीन रिमाइंडर, ठीक है। अब क्या है कि इसी को नाउ हम लोग जो करेंगे तो कैसे है, इसी को जो इंटीग्रांड के फॉर्म में अगर three x square plus x square minus two रहे एक्स प्लस टू, तो इसको कैसे, ये देखिए यही ना हमारा क्या चाहिए क्यू एक्स, ये क्या हमारा आर एक्स या कांस्टेंट, इसका जो डिग्री छोटा रहेगा क्योंकि इसका डिग्री वन है तो कांस्टेंट रहा, उससे छोटा क्या कांस्टेंट टर्म आएगा, तो कितना हो जाएगा क्यू एक्स कितना हो जाएगा three x square minus five x minus ten plus remainder by कितना, जितना से डिवाइड किए थे एक्स प्लस टू, ये आपको अब कन्वर्ट हो गया। अब इसका इंटीग्रेट कर लेंगे तो ये इस तरह से हम लोग पहले ट्रांसफॉर्म कर लेंगे, ठीक है। प्रॉपर और प्रॉपर इम्प्रॉपर समझ में आ गया कि polynomial of the degree function किसको बोले, polynomial of the degree n या क्वाड्रेटिक कहिए, क्वाड्रेटिक या क्यूबिक, ठीक है। तो जितना भी पॉलिनोमियल है उसका डिग्री डिपेंड करता है, जितना इसका पावर होगा वही डिग्री होगा, ठीक है। जब भी न्यूमरेटर का डिग्री हमारा ग्रेटर हो या बराबर होगा तो डिवाइड करके हम लोग उसको प्रॉपर में बदलेंगे। तो ये हम लोगों को समझ में आ गया और आपको भी समझ में आ गया। अब देखिए पार्शियल फ्रैक्शन की बात करते हैं। अब हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन की बात करते हैं, तो पार्शियल फ्रैक्शन में कैसे हो जाएगा, अब चलते हैं पार्शियल फ्रैक्शन, ठीक है। पार्शियल फ्रैक्शन कहते हैं किसको, पार्शियल फ्रैक्शन किसको बोलेंगे, देखिए दो पार्शियल फ्रैक्शन हम लोग किसको, अगर मान लिया जाए कि हमारे पास एक रेशनल फॉर्म में पार्शियल फ्रैक्शन हमारा डिनोमिनेटर में अगर फैक्टोराइज किए हुए लीनियर पार्शियल फ्रैक्शन भी देखिए, <clears throat> सपोज कर लीजिए कि यहां पर लिखा हुआ कितना है कि सपोज कर लीजिए सेवन बाई यहां पर लिखा हुआ है जैसे टू एक्स माइनस थ्री, ठीक है, और उसके बाद लिख देते हैं यहाँ पे टू एक्स प्लस फोर, ठीक है। इसको पार्शियल फ्रैक्शन में अगर तोड़ेंगे, देखिए दो फैक्टोराइज लीनियर आ गया कि नहीं, क्वाड्रेटिक भी हो सकता है, ये लीनियर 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 क्वाड्रेटिक या लीनियर लीनियर लीनियर, जितनी बार हो रिपीट करेंगे। इसको देखिए जैसे ही इसको फैक्टराइज दो ले, ऐसा इंटीग्रेबल में कन्वर्ट कर दें दो फैक्टराइज में कि जिसका इंटीग्रेबल पॉसिबल हो इंटीग्रेशन, तो हमारा इसको देखिए इसको कितना लिख सकते हैं वन बाई, अगर लिखा जाए कितना है हम लोग आ, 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 two x minus three minus one by two x plus four, इसका एलसीएम लीजिए तो कितना सेवन आ रहा है कि नहीं, इसको इधर ले गए, इसका एलसीएम दोनों हो जाएगा two x plus three minus इतना करेंगे सेवन। देखिए इस तरह से हो गया फैक्टराइज। तो ये जो देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड को right hand side of the factorization this, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं पार्शियल फ्रैक्शन। इसी को क्या बोलेंगे, राइट हैंड साइड जो है, left hand side is factorized in the two terms which is integrable function. ये इंटीग्रेबल फंक्शन हो जाएगा, उसी को पार्शियल फ्रैक्शन का पार्शियल फ्रैक्शन, देखिए फ्रैक्शन, ठीक है, इंटीग्रेशन उसका हो जाए आसान। हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन ऐसे कर लेंगे। अब देखिए ना हम लोग कैसे करते हैं पार्शियल फ्रैक्शन में। सबसे पहले पार्शियल फ्रैक्शन में ये पार्शियल फ्रैक्शन जो होता है, एक में क्या करते हैं, कौन सा एक हो गया कि linear factorization, linear linear factor होगा, लीनियर फैक्टर और repeated linear factor factors non repeated, non repeated repeated, ठीक है। दूसरा में लिखेंगे लीनियर फैक्टर्स रिपीटेड, ठीक है। अब देखिए बहुत सारा है लीनियर और उसके बाद क्या है क्वाड्रेटिक हो जाएगा, क्वाड्रेटिक फैक्टर। उसके बाद क्या है हमारा लीनियर का रिपीटेशन हो जाएगा, क्वाड्रेटिक का नहीं होगा, क्वाड्रेटिक का होगा रिपीटेशन, लीनियर का नहीं होगा, बहुत सारा है। उसके बाद क्या कर दें, क्वाड्रेटिक का लिख देते हैं, क्वाड्रेटिक फैक्टर, ठीक है, रिपीटेड। जैसे देखिए एक्सप्रेशन, देखिए हम लोग कैसे फैक्टराइजेशन कैसे हम लोग करेंगे, यहां पर देखिए ये हमारा एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन अगर हमारा ऐसा रहेगा एक्सप्रेशन, और उसके बाद यहां पे लिखते हैं पार्शियल फ्रैक्शन, पार्शियल फ्रैक्शन। पार्शियल फ्रैक्शन में हम लोग जैसे मान लिया कि ऊपर में दिया हुआ कितना, ऊपर में बोले हैं कि जैसे देखिए क्या है टू एक्स या पी एक्स मान लेते हैं ना हम लोग, क्या करते हैं यहां पर देख देते हैं कि जैसे p x p x plus q, यहां पे क्या है ए एक्स प्लस बी और यहां क्या है हमारा देख रहे हैं ए एक्स प्लस सी। ठीक है, दोनों टर्म देखिए, दोनों दो फैक्टर है हमारा, दोनों अलग भी हो सकते हैं। ओके, इसको कैसे हम लोग बदलेंगे, सबसे पहले इसको ट्रांसफॉर्म कैसे करेंगे कि ए बाई हम लोग लिखेंगे क्या लीनियर में ए एक्स प्लस बी अब प्लस बी बाई क्या है ए एक्स प्लस सी। देखिए रिपीट नहीं कर रहा, दोनों का दोनों अलग अलग है। ठीक है, एक भी बदल गया कुछ भी तो यहां पे बदल गया, इसी को partial fraction A B C क्या है एक पैरामेट्रिक कांस्टेंट है जिसको निकालना है हम लोगों को, और इसका इंटीग्रेशन तो हो सकता है आप आसानी से। एग्जाम्पल देखिएगा तब समझ में आएगा। एग्जाम्पल में अगर देखिए, अगर लिखा हुआ है क्या x plus one by x plus three, यहाँ पर लिखेंगे कितना, यहाँ लिखेंगे थ्री एक्स माइनस वन। इसको कैसे अलग करेंगे हम लोग, देखिए तो ए बाई यहाँ पर लिखिएगा x plus three plus b by कितना हो जाएगा थ्री एक्स माइनस वन। ये समझ में आ गया कैसे कर लिया हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन, और ए और बी का वैल्यू निकालेंगे। अगर मान लिया जाए ठीक इसी जगह और भी एग्जाम्पल में बहुत सारा एक्सप्रेशन दे देते हैं, यहां पर देखिए लीनियर, इसका डिग्री अगर इसको डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हमारा प्रॉपर है कि इम्प्रॉपर है। उस पर ऊपर में डिग्री देखिए एक्स है, एक ही फैक्टर है, नीचे में एक्स इसमें है, एक्स इसमें, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ऊपर वाला न्यूमरेटर में डिग्री हमारा वन है, नीचे में अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो डिग्री कितना हो जाएगा टू। तो ये हमारा प्रॉपर रेशनल फंक्शन हो गया। ठीक है, इंटीग्रांड में समझ में आई बात। अगर मान लीजिए यहाँ पे कुछ भी हम लोग देते हैं, यहाँ पर देख लीजिए, अगर लिखते हैं कि क्या p x plus q linear ही है हमारा, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखते हैं जैसे मान लीजिए कि x plus three x plus four और उसके बाद क्या फोर का स्क्वायर, ऊपर में लीनियर, नीचे में कितना है, यहाँ पे देखिए एक्स स्क्वायर का स्क्वायरिंग कीजिए तो क्वाड्रेटिक बन जाएगा, इससे मल्टीप्लाई करिए तो क्यूबिक बन जाएगा। तो इसका मतलब तीन हो गया, ऊपर में डिग्री वन है, नीचे में डिग्री थ्री है। जब भी रहेगा हम लोग नीचे में फैक्टराइज कम से कम एटलीस्ट दो हो, लीनियर लीनियर ही सही। तो यहाँ पे कैसे करेंगे इसको देखिए तो ए बाई कैसे करेंगे हम लोग, पहले कितना है एक्स प्लस थ्री, दूसरा कितना है बी बाई कितना लिखेगा एक्स प्लस फोर, जब भी लीनियर रहेगा तो कितना सी बाई कितना लिखेगा एक्स प्लस फोर का होल स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए यहां पर कुछ भी लिख सकते हैं, ऊपर में क्वाड्रेटिक भी लिख सकते हैं, जैसे लिख दिया है टू एक्स स्क्वायर प्लस कितना लिखेंगे थ्री एक्स प्लस वन, कुछ भी यहाँ पर देखिए x plus one x plus two का स्क्वायर, नीचे कितना हो गया, देखिए ये क्यूबिक हो गया। अब भी क्या है कि ये हमारा प्रॉपर हो गया। अगर यहाँ पे रिपीट कर गया है, नीचे में क्वाड्रेटिक हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन। अगर इसको सबसे पहले कोशिश करना है कि फैक्टराइज कर दें, लेकिन एक्स स्क्वायर प्लस वन का फैक्टर नहीं होगा, क्योंकि एक्स का कुछ भी रखिएगा यहाँ पे, फैक्टर कैसे तोड़ेंगे, जब उसका x square plus one equal to zero करते हैं, एक्स का वैल्यू कुछ रखिए जो जीरो आ जाए, निगेटिव पॉजिटिव कुछ भी रियल नंबर रखेंगे हमारा पॉजिटिव होगा तो फैक्टराइजेशन होगा ना, तो ये क्वाड्रेटिक है कि नहीं है। तो अब देखिए यहां पर ये तो मैंने लिख दिया, ये सब एग्जाम्पल के तौर पर समझ लीजिए एक्सप्रेशन इस तरह का। तो क्या लिखेगा, ए बाई कितना है x plus one plus b by कितना है x plus two, c by कितना है, क्योंकि लीनियर का ही दो फैक्टर है यहाँ पे, तो x plus two का स्क्वायर। और उसके बाद देखिए ये क्वाड्रेटिक है आपका, तो क्वाड्रेटिक है तो क्या लिखेगा, c हो गया तो डी एक्स, ऊपर में लीनियर लेना है, डी एक्स प्लस कितना हो गया ई, लीनियर, ऊपर में लीनियर, नीचे में quadratic x square plus one. ये एक्सप्रेशन समझ में आया। बहुत सारा एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल के फॉर्म में ही हम लोग लिख सकते हैं। क्वाड्रेटिक हो गया, अगर क्वाड्रेटिक अगर हम लोग लिखते हैं, जैसे ऊपर में वन ही है, नीचे में क्या लिखते हैं एक्स प्लस वन का स्क्वायरिंग कर दिए, यहाँ एक्स स्क्वायर प्लस टू उसका लिख देते हैं स्क्वायरिंग। ये देखिए ऊपर में डिग्री जीरो, कांस्टेंट टर्म, नीचे में कितना है दो, और यहाँ पे देखिए दो का स्क्वायर चार, सिक्स हो गया। अब इसका एक्सप्रेशन कैसे बनाओगे बुआ, तो यहाँ पे लिखेंगे ए बाई कितना हो जाएगा एक्स प्लस वन, लीनियर कितना दो, तो बी बाई कितना हो जाएगा एक्स प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है। अब यहां देखिए क्वाड्रेटिक, इसका फैक्टर नहीं टूटेगा, तो फैक्टर नहीं टूटेगा तो क्या लिखते हैं उसके बाद लीनियर, ये क्वाड्रेटिक है नीचे तो ऊपर में लीनियर, तो दो है तो पहला कैसे लेंगे हम लोग, देखिए तो c x plus d by कितना एक्स स्क्वायर प्लस टू। यहां जैसे लीनियर का रिपीटेशन है तो बी बाई इतना लीनियर कर दिए हैं, यहां पर देखिए इतना हो गया, एक हो गया। अब देखिए दूसरा क्वाड्रेटिक है, दूसरा क्वाड्रेटिक है तो फिर लीनियर लीजिए, तो वहां पे कितना डी हो ही गया है, E x plus f, arbitrary constant सबका सब पैरामेट्रिक फॉर्म है, इसका स्क्वायरिंग। अब A B C D E F हमको निकालना है एक्सप्रेशन से, ये पार्शियल फ्रैक्शन का जो एक्सप्रेशन रहेगा तो कैसे हम लोग इसको ट्रांसफॉर्म कर लेंगे, पहले ये समझ में आ रहा होगा। देखिए लीनियर है फैक्टर नॉन रिपीटेड, ये रिपीट नहीं कर रहा था तो अलग अलग। यहाँ देखिए लीनियर का रिपीटेशन कर दिया है तो यहाँ पर देखिए रिपीट कर दिया मैंने। उसी तरह देखिए यहाँ पर लीनियर और क्वाड्रेटिक है तो यहाँ पर देख रहे हैं कि लीनियर लीनियर रिपीटेशन और क्वाड्रेटिक के फॉर्म में, तो सीधे यहाँ पर देखिए क्वाड्रेटिक है तो लीनियर ले लिए हैं, यहाँ पर क्वाड्रेटिक का रिपीट हो रहा है तो लीनियर भी दे रहे हैं, लीनियर भी रिपीट कर रहा है, क्वाड्रेटिक का रिपीट कर रहा है। तो जब इस तरह का एक्सप्रेशन रहेगा तो पहले हम लोग इस तरह से क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म कर लेंगे इसको इस फॉर्मेट में, क्योंकि इसी का इंटीग्रेशन पॉसिबल है हम लोगों के पास, ठीक है, इसका नहीं है।
तब हम लोग देखिए समझ में आ गया होगा पार्शियल फ्रैक्शन कैसे हम लोग ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले पार्शियल में ही करना पड़ेगा, तब इंटीग्रेट करेंगे, ठीक है। चलिए पीछे तो सीख गए हम लोग, प्रॉपर और इम्प्रॉपर सीख ही गए हैं। प्रॉपर इम्प्रॉपर के बाद क्या पार्शियल सीख गए हैं। पार्शियल के बाद हम लोग क्वेश्चन पे पहुंचते हैं कि कैसे बनाया जाए। जैसे मान लीजिए कि एक एक्सप्रेशन यहाँ पे इंटीग्रांड में क्या बोले हैं, ये इंटीग्रांड है आपका। इस इंटीग्रांड में देखिए नीचे में डिनोमिनेटर में फैक्टर है हमारा दो। तो सबसे पहले इसको क्या करेंगे, दोनों रिपीट नहीं कर रहा है, दोनों अलग अलग लीनियर फैक्टर हैं, लीनियर है। तो अब क्या करें, लीनियर एक्सप्रेशन जो है यहाँ पे इसको क्या करते हैं, पार्शियल में, पार्शियल से यूज करेंगे। तो पार्शियल अभी सीखें, by using partial, by partial fraction, by partial fraction. Partial fraction से कितना है, इंटीग्रांड को निकालें। जैसे इंटीग्रांड को मतलब x minus one two x plus three, इसको मैं कितना लिखूंगा, मतलब इसको कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो पार्शियल फ्रैक्शन लिख लीजिए, तब लिखिएगा कितना, a बाई कितना है x minus one, b by linear दोनों टू एक्स प्लस थ्री। अब इसको यही हो गया हमारा वन, इसी को मानेंगे, मतलब इसके अब a और b का वैल्यू निकालना है हमको पहले। तो पहले आप देखिए इसको सॉल्व कीजिए तो कितना हो जाएगा, x minus one, इसका एलसीएम लो, x minus one, दोनों का दोनों एक है, अलग है, कितना हो गया टू एक्स प्लस थ्री। अब उसके बाद क्या है, इसका एलसीएम इससे डिवाइड करके इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो, a into two x plus three plus b x minus one, हो गया इतना। अब चाहें तो कितना हो गया, इसको इससे काट लो तो बच कितना गया वो देखो तो one equal to a into two x plus three plus b into x minus one. अब इसमें अपने मत, जब यहां तक हम लोग पहुंच गए हैं तो क्योंकि ए और बी का वैल्यू निकालना है तो हम लोग रखेंगे किसमें, सबसे इसमें पहले अपने मन से जब भी जब जब लीनियर जो है रिपीटेशन है, अलग अलग लीनियर फैक्टर रहेगा, अलग अलग, सेम नहीं, सेम अगर रहेगा तो उसको कोफिशिएंट, अगर क्वेश्चन बनाएंगे अभी हम लोग तो समझ में आएगा कि equating coefficient both side multiply करने के बाद जो इक्वेटिंग होगा, जो रिलेशन आएगा उस रिलेशन से इसको हम लोग निकाल लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए यहाँ पर पुट क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर नीचे में क्या देख रहे हो, लीनियर फैक्टर है कि नहीं, लीनियर, तो यही रखेंगे कितना, x minus one equal to zero या x equal to कितना रखेंगे वन, जहां जहां x रहेगा वहां वहां वन रख दो, तो इसलिए कितना हो जाएगा देखो तो one equal to a two into one plus three b, यहाँ पे वन माइनस वन रखते हैं तो कितना बन जाता है बुआ ये जीरो, तो कितना हो जाएगा a बराबर कितना होगा, a निकालो कितना वन बाई नीचे तीन फाइव, वन बाई फाइव आ गया कि नहीं आ गया, फिर क्या है, आप फिर पुट करेंगे हम लोग क्या चीज सहूलत से। देखिए नीचे क्या है हमारा, देखो यहाँ two x plus three linear, तो क्या करेंगे हम लोग two x plus three equal to zero, मतलब एक्स जहां जहां होगा माइनस थ्री बाई टू रख देना जहां जहां इसी में, तो इसलिए one equal to two x plus three equal to zero, तो a into zero plus b, x के जगह पर क्या रखोगे minus three by two minus one, तो ये वन इक्वल टू ये कितना हो जाएगा बी, ये तो जीरो हो गया, माइनस टू कितना हो जाएगा माइनस फाइव, एलसीएम ले लो इसके, तो माइनस फाइव बाई टू इसको उधर ले जाओ तो कितना हो जाएगा बी बराबर माइनस टू बाई फाइव। ठीक है, ए निकल गया बी निकल गया। अब क्या है, फ्रॉम लिख देते हैं कि वन से इससे, इसीलिए इंटीग्रांड बराबर आई बराबर, इसको आई मान लेंगे, हमेशा क्या मानेंगे आई, क्योंकि इंटीग्रेशन आई बराबर इतना, तो आई बराबर इंटीग्रेशन आपका लिखा हुआ कितना है x minus one x plus two x plus three, क्या है two x plus three d x. तो हम क्या बोले कि इस इंटीग्रांड के जगह पर, ये इस इंटीग्रांड देख रहे हो यहाँ पे, इसके जगह पर क्या रखेंगे यही ए बाई इतना बी बाई इतना, तो वहां पर देखिए तो क्या रख देंगे हम लोग इंटीग्रेशन, इसके जगह पर कितना रखा है ए, ए का वैल्यू कितना वन बाई फाइव बाई नीचे कितना हो जाएगा x minus one plus b की जगह पर कितना आ गया माइनस टू बाई फाइव, नीचे कितना हो गया टू एक्स प्लस थ्री, ये हो गया डी एक्स। ओके, समझ में आ रही है ना बात, कितना हो गया यहाँ पे, तो वन बाई फाइव निकाल लीजिए integration y by x minus one d x plus minus two by five integration one by two x plus three into d x. ये लीनियर के बारे में, जब लीनियर रहेगा तो क्या होगा, याद होगा आपको कि मैंने बोला था कि इंटीग्रेशन वन बाई एक्स का क्या होता है, तो log x, integration one by क्या है x plus b into d x, क्या लिखते थे लॉग एक्स प्लस बी, ठीक है, बाई कोफिशिएंट ऑफ एक्स कितना ए। ओके, तो यहां पे समझ में आ गया कैसे हो गया। तो उसी तरह इसका क्या हो जाएगा देख लो बुआ, वन बाई फाइव कितना हो जाएगा log x minus one, coefficient of x कितना वन, तो नीचे वन लिखने की जरूरत नहीं, माइनस टू बाई फाइव कितना हो जाएगा log two x plus three by कितना है टू, तो इससे टू से टू काट लो, अब प्लस इसमें क्या हो जाएगा सी, तो ये आई बराबर था, आई को थोड़ा स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखो one by five log x minus one minus कितना हो जाएगा, टू से टू कट गया तो one by five, one by five log two x plus three plus c, one by five common ले लो, बचा कितना Log x minus one minus log कितना होगा टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है, प्लस सी, ये आई। एक चीज रिजल्ट हो जाएगा, देखिए वन बाई फाइव, यहाँ पे देखिएगा हमारा इसमें थोड़ा लॉगरिथमिक फंक्शन का दो तीन इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है। इसको क्या लिखोगे बुआ, देखो तो लॉग ऑफ ये पॉजिटिव m माइनस एन, तो कितना हो जाएगा x माइनस वन बाई कितना हो जाएगा टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है, प्लस सी। यही आपका रिजल्ट आ गया, ठीक है, कितना हो गया, यही रिजल्ट हो गया। ध्यान दीजिए यहाँ पे रिमार्क में देखिए, एक नोट में हम लिख देते हैं रिमार्क में करके कि क्या क्या आपको जरूरत पड़ेगी। थोड़ा बहुत जानते हो ये कि लॉग अगर m है इंटू एन है इंटू पी है, तो अगर लिखा होगा तो दोनों देखिए log m plus log n plus log p, ठीक है, इंटू में रहेगा जो ऐड में, तो इसको इंटू में कर देंगे। यहाँ पे कुछ नहीं दिया है तो क्या समझेंगे, बेस कितना हमारा ई, यही डिफाइंड है। अब हम लोगों का क्या है, लॉग m माइनस एन है, तो लिखा हुआ कितना लिखा है, log m minus log n लिख दो, बेस ई है, ओके, m बाई एन लिख दो, कितना हो जाएगा देखो तो लॉग ऑफ कितना है m to the power n, base e है, तो कितना हो जाएगा n इंटू लॉग ऑफ कितना हो गया m हो गया। कोई दिक्कत नहीं होगा, जो जरूरत इसमें पड़ेगा इसी तरह था। अभी क्या था लॉग m माइनस एन, तो m बाई एन हम लोग कर लिए कि नहीं। आपको जो भी जरूरत पड़ेगा लॉग ए बेस ए रहेगा, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। जानते हैं कि अगर सीधे लॉग ई लिखा हुआ है तो इसका बेस ई बराबर कितना हो जाएगा वन हो जाएगा। जानते हैं कि लॉग वन अगर है, यहाँ पे कुछ भी दिया रहेगा तो कितना होगा, वन नहीं होना चाहिए, बेस जो है वन नहीं होना चाहिए, इसका वैल्यू कितना हो गया जीरो हो जाएगा। तो ये बेसिक जो होगा आप समझ रहे होंगे कि कैसे कैसे लॉग का, तो बेसिक ये रिजल्ट देख रहे हैं। जो भी ट्रांसफॉर्म है, अगर मान लीजिए कभी लिखा हुआ लॉग, यहाँ पर लिखा हुआ कि x base a equal to p, तो x बराबर कितना हो जाएगा, x बराबर a to the power p, ठीक है। यहाँ पे कोई परेशानी नहीं है किसी को। चलिए अब हम लोग उसी तरह और क्वेश्चन देखिए, यहां पर देखिए, यहां पर अगर यहां पर डी कितना है फैक्टर किए, x पे पावर वन है, x पे पावर वन है, और ऊपर में क्या है x क्यूब है, तो नीचे क्वाड्रेटिक के ऊपर क्या है हमारा क्यूबिक है। तो यहां पर देख रहे हैं यहां पर कि यहां पर हेयर, यहां इंटीग्रांड की बात मैं कर रहा हूं, यहां पे यह क्या है डिग्री ऑफ, डिग्री ऑफ किसका न्यूमरेटर कितना है थ्री, ग्रेटर है, नीचे कितना है देखो था डिग्री ऑफ कितना है डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर कितना है तुम्हारा टू, क्योंकि इसको मल्टीप्लाई कीजिए एक्स स्क्वायर हो जाएगा मैक्सिमम। तो टू है तो ये क्या है हमारा, यहां पर हो क्या गया ये हमारा इम्प्रॉपर, इम्प्रॉपर रेशनल फंक्शन है कि नहीं इंटीग्रांड में रेशनल फंक्शन। तो क्या करना है, पहले ट्रांसफॉर्म करना है किसमें, प्रॉपर में। तो प्रॉपर में कर कैसे दें, सिंपली इसको क्या करेंगे यहां पर तो लिखेंगे कि let three x square x cube plus two x square plus x plus one, इसको कितना से कर दें, इसको मल्टीप्लाई कर लो बुआ, एक्स स्क्वायर मतलब one x plus two x three x, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया x square plus three x plus two, ठीक है। ये फैक्टराइज किया हुआ है नीचे में, क्योंकि हम लोग पार्शियल में ही तोड़ने के लिए हम लोग किसका प्रॉपर का रेशनल फंक्शन में हम लोग पहले ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। तो यहाँ तो पार्शियल है, ये फैक्टराइज किया हुआ, तो पार्शियल में हम लोग यूज करेंगे। तो कैसे डिवाइड कीजिए, यहाँ पे कितना है एक्स क्यूब, यहाँ पे कितना है एक्स स्क्वायर, तो कितना से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स होगा, तो एक्स है, यहाँ पर थ्री है तो थ्री लिख दो, तो यही थ्री एक्स स्क्वायर ना हो गया, थ्री एक्स थ्री एक्स लिख दिए तो थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए, थ्री एक्स क्यूब प्लस कितना है नाइन एक्स स्क्वायर, कितना हो जाएगा plus six x, six x कितना हो जाएगा माइनस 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 कट गया, कितना हो जाएगा minus seven x square minus five x, अब ये कितना है प्लस वन, एक और जो बच गया, एक एक टर्म करके इसको लाइए। अब कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा बुआ, यहाँ एक्स स्क्वायर है तो यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, यहाँ माइनस सेवन है तो माइनस सेवन, तो माइनस सेवन से मल्टीप्लाई कीजिए, तो माइनस सेवन यहाँ लिख डालिए, तो माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सेवन एक्स स्क्वायर, ये सब आप सीखे होंगे, फोर्टीन। अब घटाइए इसको, प्लस प्लस प्लस, कोई दिक्कत, माइनस सेवन प्लस था तो हो गया। अब ये कितना हो गया, ये तो कट गया, माइनस प्लस हो गया, यहां पर देखिए तो minus five minus twenty one, तो प्लस सिक्सटीन, यहाँ पे कितना हो जाएगा प्लस फिफ्टीन, सिक्सटीन एक्स, यहाँ पे एक्स स्क्वायर, यहाँ पर रिमाइंडर का डिग्री कितना है हमारा, ये आर एक्स हो गया, ठीक है, आर एक्स का फंक्शन है, ये जानते हैं क्या हमारा क्यू एक्स हो गया, कोसेंट हो गया, यहाँ जो डिवीजर है तो now let मान लिया जाए कि अब आई बराबर ये जो दिया हुआ था कि three x cube plus two x square plus कितना x plus one, two x square, नीचे में क्या है x plus one x plus two into d x, ठीक है। यहाँ पे क्या कर लेंगे, इस इंटीग्रांड को कितना लिखेंगे वो, जब डिवाइड कर लिया तो इस इंटीग्रांड को देखो तो कितना है, इंटीग्रेशन ऑफ, इसके बदले में, इसके बदले में, क्योंकि इसी को ना डिवाइड किया, मतलब यहाँ पर जो देख रहे हैं जो लिखा हुआ कितना है थ्री एक्स क्यूब, यहाँ पे क्या यहाँ डायरेक्टली लिख देते हैं, ठीक है। इसके बदले में कितना है थ्री एक्स स्क्वायर, इससे डिवाइड किया तो ये कोसेंट कितना है हमारा three x minus seven plus remainder कितना है सिक्सटीन एक्स प्लस फिफ्टीन बाद नीचे किससे बाई कितना divisor x square plus three x plus two, इसका फैक्टराइजेशन कितना था x plus one x plus two, इसका इंटू डी एक्स। अब अलग अलग करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, देखिए तो अलग अलग कितना है, ये आई ही है तो कितना होगा थ्री एक्स, तो थ्री बाहर x d x minus seven constant बाहर है तो बचेगा वन इंटू डी एक्स, अब प्लस कितना है sixteen x plus fifteen into d x. इसका रिजल्ट कितना लिखे हुआ थ्री, यहाँ पर पावर वन है तो x square by two minus seven x plus इसका कितना है, इसको हम लोग I one मान लेते हैं, ठीक है। तो I one result हो गया ये। अब जो रिजल्ट हमारे पास आएगा इस रिजल्ट के हिसाब से ही ना लिखेंगे हम लोग, तब I one solve कर लीजिए। I one कैसे होगा, अब I one देखिए नाउ एंड, अब देखिए आई बराबर I one, I one बराबर कितना हो जाएगा बुआ, ये linear sixteen x plus fifteen, नीचे क्या है x plus one x plus twice into d x, ठीक है। अब ये प्रॉपर है गया, ये प्रॉपर प्रॉपर तो प्रॉपर रहेगा तो देखिए नीचे दो फैक्टर है कि नहीं, लीनियर लीनियर, तो लेट मान लिया जाए कि सिक्सटीन एक्स प्लस फिफ्टीन के जगह पर fifteen by x plus one कितना है x plus two a by x plus one plus b by x plus two, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं, ठीक है। अब यही वहां पे यूज करेंगे। रिजल्ट तो देख रहे हैं हम लोग, रिजल्ट के सामने आर लिख दिए हैं तो वही इंटीग्रेशन का रिजल्ट आएगा हम लोगों का, ठीक है। अब देखिए अब वही कैसे सॉल्व करते हैं, दोनों का LCM x plus one x plus two, इसे डिवाइड करते हैं, इसको इसे मल्टीप्लाई करेंगे एक्स प्लस, जैसे आप सीखे हुए हैं, ठीक है।
b कितना हो गया x प्लस वन या sixteen x plus fifteen x plus one x plus two. Okay, अब इसको काट दीजिए तो बचेगा कितना sixteen x plus fifteen a into x plus two plus b into x plus one. मतलब हम लोग जो इंटीग्रांट है ना उसको ट्रांसफॉर्म करके पार्शियल, इसी को तो पार्शियल फ्रैक्शन बोलते हैं, तो वो जो टर्म है उसको लिखें क्योंकि वो इंटीग्रेबल है, ये नहीं है इंटीग्रेशन। ठीक है, तो इसीलिए तो यूज किए हैं। अब हम लोग यहाँ पे पुट क्या कर दें बताओ, पुट कितना है x plus one, x plus one equal to zero, that means x के जगह पर कितना उसको दे माइनस वन, इसलिए यहां रखो sixteen minus one fifteen a into minus one plus two plus b, ये एक्स प्लस वन की जगह पर कितना लिखे हैं जीरो, तो जीरो कर दिए, माइनस सिक्सटीन प्लस वन तो कितना हो गया माइनस वन, ए के जगह पर कितना हो गया वन, इधर जीरो हो गया, तो ए बराबर कितना हो गया माइनस वन। ए का वैल्यू निकला कि नहीं निकल गया। अब सिमिलरली फिर क्या पुट करेंगे, put x plus two equal to zero, ठीक है, कितना है हमारा x प्लस टू, तो x इक्वल टू कितना रखेंगे माइनस टू, समझा, तो माइनस टू रखिए, sixteen minus two plus fifteen a x plus two equal to zero, तो यहां देखिए x प्लस इसी में रखना है, यहीं पे, यहीं ना हम लोग पहुंचते हैं, तो उसी में ए के या इक्वेटिंग कीजिए दोनों साइड में, a x b, a plus b equal to sixteen, two a plus b equal to fifteen, a b के रिलेशन से बना लीजिए, नहीं तो आसान लीनियर वाला अपने मन से पुट करते जाइए। कैसे अपने मन का मतलब यही है कि इसको देख कर x plus one equal to zero तो x बराबर माइनस वन, x प्लस टू लीनियर है तब, ठीक है। यहाँ पे कितना हो गया x प्लस टू की जगह पर कितना रख दें जीरो प्लस बी, यहाँ पे कितना है बुआ minus two plus one, minus two plus b कितना है माइनस टू प्लस वन, कितना हो जाएगा minus thirty two plus fifteen zero b equal to minus one. ये कितना कितना हो गया देखो minus seventeen equal to minus b, तो बी इक्वल टू कितना हो जाएगा सेवनटीन। ए और बी का वैल्यू देखो, ए भी निकल गया बी भी निकल गया। अब क्या है फ्रॉम वन से, फ्रॉम वन से देखो तो यहां से फ्रॉम वन I one equal to कितना लिखोगे, I one equal to कितना लिखोगे, इसके बदले में, इसके बदले में देखो यहाँ पे इसके बदले में फ्रॉम वन से कितना लिखे, a by x plus one, a कितना था तुम्हारा इंटीग्रेबल इसमें minus one by x plus one plus ये कितना हो गया सेवनटीन बाई कितना है x plus two d x. अब इसका देखिए कितना हो गया, I one कितना आया result, minus one by x plus one d x plus seventeen bar one by कितना x plus two d x. इसका जानते हैं माइनस कितना होता है log x plus one plus seventeen, इसका कितना हो जाएगा log x plus two plus c, ये I one हो गया। अब देखिए यही सेवनटीन है इंटू ये किस प्रॉपर्टीज पर जो आपको पीछे बताए हैं, यहाँ पे, यहाँ पे चलिए यहीं पर देख लीजिए, यहाँ पर इसको कैसे लिखेंगे जानते हैं, n into log of m रहेगा तो इसको लिखेंगे log of m to the power n। तो इसको कैसे लिखोगे, आगे कर दो इसको, log of x plus two पे पावर कितना लिख दें हम लोग, पावर कितना सेवनटीन, ये पॉजिटिव होना चाहिए। लॉग जो है मॉडुलस क्यों देते हैं, लॉग पॉजिटिव, लॉग जो है निगेटिव के लिए अनडिफाइंड है, पॉजिटिव के लिए डिफाइंड है। माइनस लॉग ऑफ कितना हो जाएगा बुआ x plus one plus c जो भी हो, लॉग m minus N, चांद अभी लिखे हैं, log of m minus log of n कितना लिखोगे, log m by n, log I one equal to x plus two to the power seventeen, नीचे कितना है x plus one modulus plus c. Okay, अब अब हम लोग देखिए तो ना, इसलिए I बराबर इंटीग्रेशन फ्रॉम कहां से नाउ, फ्रॉम आर, रिजल्ट जो था उस रिजल्ट से क्या I बराबर कितना था, I बराबर, ठीक है, I बराबर कितना था three x square by two minus seven x plus I one, three x square by two plus seven x plus seven x minus seven x minus seven x, ठीक है, minus seven x minus seven x plus I one. तो रिजल्ट रख दीजिए three x square by two minus seven x plus I one की जगह पर हाई कितना हो गया आपका, देखिए कितना लॉग ऑफ कितना x plus two to the power seventeen by x plus one plus यही हो गया आपका।
ओके, रिजल्ट आ गया। तो आप समझ में आ रहा है कैसे हम लोग पार्शियल फ्रैक्शन में हम लोग तोड़ के पार्शियल फ्रैक्शन से जब भी नीचे रहेगा तो उस तरह से क्वेश्चन कैसे बना लेंगे। कोई दिक्कत नहीं है आप लोगों को, परेशानी तो नहीं है क्या? तो आगे का क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे रिपीटेशन वाला आ गया। रिपीटेशन इसको कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे, पहले इंटीग्रेशन में लीनियर रिपीटेशन, तो लेट मान लिया जाए x प्लस फाइव बाई कितना है x माइनस टू का स्क्वायर, क्या लिखोगे a by x minus two b by x minus two का स्क्वायर, ठीक है। अब इसका एलसीएम जो लेंगे तो क्या मिलेगा, x minus two x minus one, x minus two का स्क्वायर हो गया। इससे इसको भाग दिए तो कितना वन है, तो a इंटू कितना हो जाएगा x माइनस टू प्लस यहाँ पर कितना हो जाएगा b x plus five by x minus two का स्क्वायर हो गया। तो देखो तो कितना हो गया, ये हो गया, तो लिखोगे कितना x plus five equal to a into x minus two plus b हो गया। इक्वेटिंग कर लीजिए, सबसे आसान हो जाएगा, तो इक्वेटिंग कर लीजिए। नहीं यहाँ क्या करते हैं, यहाँ पर x minus two equal to zero कीजिएगा तो एक वैल्यू आएगा b का, फिर क्या है कि इक्वेटिंग कर लीजिएगा तो इतना आ जाएगा इक्वेटिंग। तो इक्वेटिंग करने के बाद क्या मिलेगा, equating both side, equating both side क्या हो जाएगा, x का कोफिशिएंट कितना वन, यहाँ पे x का कोफिशिएंट a, तो a बराबर कितना हो गया वन, कांस्टेंट टर्म कितना है, कांस्टेंट टर्म कितना है फाइव, कांस्टेंट कितना हो गया माइनस टू ए, और प्लस कितना हो गया b, तो b बराबर कितना हो गया five plus twice a, five plus two into one, ठीक है, b इक्वल टू कितना सेवन। A निकल गया, b निकल गया। अब देखिए फ्रॉम वन से इंटीग्रेशन कीजिए, फ्रॉम वन से इंटीग्रेट कीजिए तो कितना हो गया i बराबर, लेट i बराबर कितना लिखेंगे, मान लिया i बराबर कितना, वही ना था x plus five x minus two का स्क्वायर डी एक्स। तो यही जो dx है यहाँ पर देखिए, यही जो इंटीग्रांट है इसके जगह पर कितना लिखेंगे, यहाँ से उठा के इसको a का वैल्यू कितना तो वन, तो वन बाई कितना तो x minus two plus b के जगह पर कितना सेवन, कितना हो जाएगा x माइनस टू का स्क्वायर। ये ऐसे अब क्या है अलग अलग, ये i बराबर कितना हो गया one by x minus two d x plus seven बाहर one by x minus two का स्क्वायर डी एक्स, इसका कितना हो जाएगा log of x minus two plus seven.
अब देखिए यहां पर अगर मान लिया जाए कि लेट इस जगह से x माइनस टू बराबर कितना t मानिएगा, डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में करना है, x के, तो वन माइनस जीरो और d t by d x, तो डी एक्स बराबर कितना हो गया डी टी, कितना हो गया one by t square d t, log of कितना x minus two plus seven, ऊपर ले जाएगा तो कितना t पे power minus two d t, log of x minus two plus seven, ये कितना हो गया बुआ t पे power minus two plus one. जानते हैं इंटीग्रेशन x पे पावर n d x रहेगा तो x पे power n plus one by n plus one. कब लिखते हैं, जब n सिर्फ क्या नहीं होना चाहिए, माइनस वन। अब माइनस वन था तो क्या लिखते थे x power minus one d x को क्या लिखते थे कि one by x d x बराबर कितना हो जाएगा लॉग ऑफ एक्स। ठीक है, यही हो गया। तो यहां पे कितना हो जाएगा माइनस टू बाई कितना हो जाएगा minus two plus one plus c, तो log x minus two minus one minus कितना हो जाएगा माइनस सेवन, टी पे पावर कितना माइनस वन, तो नीचे हो जाएगा टी प्लस सी। टी कितना था बुआ माइनस सेवन, टी किसको माने थे this one x minus two plus c, तो इसका रिजल्ट कितना हो गया, यही रिजल्ट हो गया। क्या ऐसे इंटीग्रेट इसका कर लेंगे, कोई दिक्कत? आगे और क्वेश्चन देखिए, यहां देखिए इसका, इसका कैसे पार्शियल बनाएंगे, बनाइए इसको, ओके।